Hello everyone, welcome to my channel spicy aroma Sudha Ki Rasoi. आज की वीडियो में Diwali special ghevar recipe देने जा रही हूँ, जिसे मैंने बहुत बार ट्राई किया है और एक्सपीरियंस के साथ आज शेयर कर रही हूँ। तो ये राजस्थान की रबड़ी वाली ghevar recipe है और मैं हूँ यूपी साइड से। तो पहले तो बहुत शुरू में हमने ये रेसिपी नहीं ट्राई किया है, लेकिन एज ए कुक जब मैं चैनल पे अपनी वीडियो शेयर करती हूँ रेसिपी को लेके, तो सोचा कि ghevar भी ज़रूर ट्राई करूँ और बहुत बार इसे ट्राई किया, सीखा, फिर आज शेयर कर रही हूँ। तो इस Rajasthani Ghewar को मैंने खुद पहले बहुत बार ट्राई किया, सीखा, फिर जो भी गलतियाँ हुई उसे हटाया और जिन गलतियों को मैंने किया है वो मैंने आपको बताया, बताऊँगी आगे वीडियो में रेसिपी को बनाते हुए, और बिल्कुल एंड तक देखिएगा। तो जो भी छोटे छोटे टिप्स अगर आप उन्हें फॉलो करेंगे जो मैं बताऊँगी, तो आप भी फर्स्ट टाइम में ghevar recipe बना सकते हैं। पूरी वीडियो में छोटे छोटे टिप्स तो मैं शेयर करने जा ही रही हूँ अपने एक्सपीरियंस के बेस पे, क्योंकि मैंने इसे बहुत बार ट्राई किया है। तो first time, second time, third time मेरा नहीं बना था, तो जब फाइनली मुझे इसके सारे प्रोसेस पता चल गए तो मैं शेयर करने जा रही हूँ आपके साथ। वीडियो के एंड में जो भी वीडियो के थ्रू आउट मैं बता नहीं पाऊँगी, तो लास्ट में एक शॉर्ट में छोटी सी डिटेल में इस रेसिपी के बारे में ज़रूर शेयर कर दूँगी कि खास टिप्स क्या होते हैं, तो उसे भी ज़रूर देखिएगा। तो वीडियो के एंड तक बने रहिए। चलिए शुरू करते हैं ट्रेडिशनल mithai रेसिपी, ghevar recipe जो रबड़ी के साथ है। चलिए शुरू करते हैं। तो ghevar बनाने के लिए सबसे पहले आपको घी लेना है, देसी घी। हाफ कप मैदे के साथ अभी बना रही हूँ मैं। उसके लिए साथ में लिया है मैंने दो टीस्पून देसी घी और उसे गर्म कर लिया है। अच्छे से गर्म कर लेना है। कहते हैं कि गर्म देसी घी करके फिर उसमें बर्फ़ से आप जब उसे फेंटते हैं तो गर्म करना इसलिए ज़रूरी है, कहते हैं कि फिर जो ghevar में जो रेशे बनते हैं, जो तार बनते हैं, जो धागे बनते हैं, वो इस वजह से बनने में हेल्प करते हैं। तो घी को गर्म करना ज़रूरी है। उसके बाद आपने देखा मैंने थोड़े से बड़े साइज़ का एक आइस क्यूब लिया है और आइस क्यूब के थ्रू आपको इसे जमाना है। जैसे ही ये जम जाए और जो आइस क्यूब रगड़ने से पानी निकला है उस पानी को हमें हटा देना है। तो अभी कुछ भी पानी नहीं लेना है और घी अच्छे से जब जम जाए और आप उसे अच्छे से रगड़ते रहें, तब तक रगड़ते रहेंगे जब तक आपका घी जम ना जाए और अच्छे से मक्खन की तरह सॉफ्ट ना हो जाए। और जो बर्फ़ के रगड़ने से इसमें पानी आया है वो हटा देना है। घी बर्तन में रगड़ते हुए जो भी लगा है, थोड़ा सा मैदा डाला है, हाफ कप मैदा लिया है, उसका आधा पहले डाला और रगड़ के अच्छे से घी के साथ मिक्स किया है। अभी पूरा हाफ कप मैदा डाल दिया है और उसके साथ यहाँ पे एक छोटा चम्मच बेसन डाल रही हूँ। तो हाफ कप मैदे के साथ वन टीस्पून बेसन डालेंगे और जो भी बर्तन में हमारा घी लगा था वो सारा हम मैदे के साथ मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे जब मैदे के साथ घी मिक्स हो जाएगा अच्छे से, इस तरह से आप देख सकते हैं। इसके बाद हाफ कप मैंने यहाँ पे अभी दूध डाला है। हाफ कप का हाफ शुरू में डालें, तब आप फेंटेंगे तो आपके लम्स नहीं पड़ेंगे। मैंने पूरा हाफ कप डाल दिया है तो यहाँ पे मैदे के लम्स पड़ गए हैं, दाने पड़ गए हैं। तो अब क्या करना है, अगर ऐसी स्टेज आती है तो आपको इसे छान लेना है। जो जूस वाली छन्नी होती है उससे छान ले, रगड़ के निकाल दे, तो ये जो दाने बन गए थे वो सारे निकल जाएंगे, बहुत ही स्मूथ हो जाएगा आपका ये बैटर। और एक ध्यान देना है, इस समय आपको ठंडा दूध या ठंडा पानी नहीं मिलाना है। बहुत से लोग बताते हैं कि इस समय ठंडा दूध और ठंडा पानी डाल के बैटर बनाना चाहिए, लेकिन इस वजह से मैंने जो एक्सपीरियंस किया है ठंडे पानी और ठंडे दूध डालने की वजह से जो हमारा घी है वो जमकर अलग हो जाता है। पूरी तरह से कहने का मतलब ये है कि ठंडा पानी या दूध डालने से घी मैदे और पानी से अलग हो जाएगा। तो बिल्कुल रूम टेम्परेचर में दूध और पानी डालना है। हाफ क्वांटिटी का दूध लिया है, हाफ क्वांटिटी का पानी। हाफ कप मैदे के साथ आप सवा कप पानी दूध दोनों को मिला के डालेंगे। यहाँ पे जलेबी बनाने वाला मोल्ड है, उसमें डालेंगे। इससे बनाने में, ghevar बनाने में आसानी होती है। अब क्या करेंगे, इस बैटर को अब ठंडा करेंगे, यानी कि आप बर्फ़ वाले पानी में बोतल को रख दें ताकि बैटर ठंडा हो जाए, या फ्रीजर में रख दें दस मिनट के लिए, बैटर को ठंडा करेंगे। बर्तन आप देख रहे हैं गैस पे रखा हुआ है, इसमें मैंने रिफाइंड ऑयल डाला है और आप इसे ट्रेडिशनली देसी घी में बनाया जाता है, तो आप देसी घी में बनाना चाहें तो देसी घी में बना सकते हैं। तेल को अच्छे से हम गर्म करेंगे हाई फ्लेम पे, बहुत अच्छे से गर्म करेंगे। उसके बाद ठंडा बैटर इसमें डालेंगे, ऊपर से बिल्कुल बीचों बीच में आप सेंटर में डालेंगे। जब ठंडा बैटर और बिल्कुल गरम गरम तेल में ये साथ में दोनों मिक्स होते हैं तो फिर इसमें ये जालियाँ आती हैं, जो ghevar में आप जालियाँ देखते हैं। और बीच में ऊपर से धार डालेंगे। ऊपर से धार डालने पे क्या होता है, ये बिखर के इसका बैटर चारों तरफ जालियाँ बनाने में हेल्प करता है। बीच में होल कर देना है, अगर आपको होल नहीं मिल रहा है, अगर वो बैटर पूरी तरह से बीच में आ गया है तो हल्का सा इस तरह से कुछ भी डाल के, चाकू या चम्मच डाल के थोड़ा होल बनाएंगे और बिल्कुल बीच में आप एक से डेढ़ चम्मच बैटर बड़ा, एक से डेढ़ बड़ा चम्मच बैटर डालते रहेंगे। और जब हम बैटर ठंडा डालते हैं ऊपर से, तब ये बबल्स के साथ ऊपर आता है तेल, लेकिन जब सेटल डाउन हो जाए बबल्स, उसके बाद हम वापस बैटर को डालना शुरू करेंगे। और ghevar की थोड़ी सी अच्छी थिकनेस पाने के लिए कुछ हम चौदह से पंद्रह बार जो हमने टेबल स्पून लिया है उससे हम डालते रहेंगे। जब ghevar ऊपर से अच्छे से पक जाए तो उसी किनारियाँ इस तरह से चाकू की हेल्प से हम निकाल लेंगे, बहुत आसानी से किनारियाँ निकल जाती है। और थोड़ा सा घी में उसे डिप करेंगे ताकि ऊपर की भी लेयर अच्छे से पक सके। इस समय फ्लेम हम थोड़ा सा लो टू मीडियम रखेंगे, तेज़ नहीं रखेंगे। और आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे गोल्डन ब्राउन कलर के साथ एक ghevar हमारा बनकर तैयार हो गया है। तो होल्स में इस तरह से कोई भी चीज़ डाल के आप इसे तेल से निकाल लेंगे और एक्सेस ऑयल ड्रिप होने देंगे और वापस उसे जाली पे रखेंगे ताकि एक्सेस ऑयल ड्रिप होके निकलता रहे। दूसरा ghevar भी बन चुका है, दूसरा ghevar और भी परफेक्ट बना है। और इसे वापस इसकी किनारियाँ हल्के से चाकू से इस तरह से निकालना है। बीच में तेल में थोड़ा सा प्रेस करके उसे नीचे करेंगे ताकि ऊपर की लेयर वापस पक सके अच्छे से। और पहले शुरू में थोड़ा सा तेज़ रखते हैं आँच को तो ghevar बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाता है। और बस थोड़ा सा हमें बाद में नीचे डाल के इस तरह से धीमी आंच पर पकाना पड़ता है। और आप इसकी किनारियाँ देख सकते हैं, अच्छी थिकनेस आई है और बहुत अच्छे से जालियाँ बन के तैयार हुई है। एक्सेस ऑयल इस तरह से थोड़ा निकलने देंगे और फिर वापस इसे हम एक थाली में जाली रखी हो आपकी स्टील वाली या कोई भी वायर वाला स्टैंड, उसके ऊपर हम इसे शिफ्ट कर देंगे। तो हाफ कप मैदा के साथ दो से तीन ghevar बन के तैयार होते हैं, जो साइज़ मैंने बनाए हैं। तो वापस मैंने हाफ कप मैदा को बैटर बनाया था और चार से पाँच ghevar मैंने बना के तैयार किए थे।
तो ghevar बन चुके हैं। इसके बाद ghevar पे ऊपर लगाने के लिए हम रबड़ी बना लेते हैं। तो रबड़ी बनाने के लिए मैंने कढ़ाई रख ली है, उसके ऊपर थोड़ा सा पानी डाला है जितना आप देख रहे हैं, ताकि जो हम dudh ki rabdi बनाएं तो दूध तले में चिपकता नहीं है, इस वजह से तो थोड़ा सा पानी ज़रूर डालने कढ़ाई में। एक लीटर दूध के साथ बना रही हूँ रबड़ी, तो अच्छी खासी रबड़ी बन जाएगी। एक लीटर दूध लें आप, चार से पाँच ghevar पे लगाने के लिए रबड़ी तैयार हो जाती है। दूध में बॉयल आने दें और फ्लेम को उतना रखें कि जितना दूध में बॉयल लगातार आता रहे। जो भी मलाई दूध पे आती रहे उसे हम स्क्रैप करके मिक्स करके दूध में मिक्स करते रहेंगे, इससे आपकी लच्छेदार रबड़ी बन के तैयार होगी। अभी आप देख सकते हैं दूध खौल कर अच्छे से हाफ क्वांटिटी में आ चुका है और काफ़ी अच्छी मलाईदार इस पर रबड़ी तैयार हो रही है। आप देख सकते हैं करछी में इस तरह से इसकी रबड़ी के लच्छे दिख रहे हैं। इस पॉइंट पे हम यहाँ पे एक टेबल स्पून मैंने यहाँ पे शुगर डाला है, चीनी डाली है। आप एक से दो टेबल स्पून डाल सकते हैं। मैंने एक टेबल स्पून भर के डाला है। मिक्स करेंगे, चीनी को अच्छे से पिघलने देंगे और चीनी को भी अच्छे से एक बार पका लेंगे। जो चीनी पिघल के इसमें पानी रिलीज़ करेगी उसको भी पका लेंगे। अब आप क्वांटिटी देख सकते हैं काफ़ी थिक हो गई है, काफ़ी गाढ़ी हो गई है, लच्छेदार बिल्कुल रबड़ी बनी है। इस पॉइंट पे हमें गैस बंद कर देना है क्योंकि ठंडा होने के बाद रूम टेम्परेचर में आने के बाद ये और थिक हो जाएगी। तो इसको रूम टेम्परेचर में आने देते हैं और रूम टेम्परेचर में आने के बाद आप देख सकते हैं ये काफ़ी गाढ़ा हो चुका है और जो इसमें लच्छे बने हैं बड़े बड़े उसे हम स्पैचुला की हेल्प से इस तरह से रगड़ के उसके लच्छे छोटे छोटे कर लेंगे और ये रबड़ी आपके लच्छेदार तैयार है ghevar पे लगाने के लिए। Ghevar देख सकते हैं चार ghevar बन के तैयार हुए हैं एक कप मैदा के साथ और बिल्कुल जालियाँ अच्छे से बनी हैं, जालियाँ बहुत अच्छी बन के तैयार हुई हैं। तो बस इसी मेथड से आप भी बनाएंगे तो आपके भी ghevar घर पे बहुत अच्छे से बनेंगे। इसके ऊपर आप रबड़ी की कोटिंग कर दीजिए और जब आपको सर्व करना हो तभी आप रबड़ी की कोटिंग करिए। लेकिन हलवाई लोग क्या करते हैं, पहले से चाशनी में डुबोते हैं उसके बाद रबड़ी लगाते हैं। मैं बिना चाशनी के मैंने इसे तैयार किया है रबड़ी के साथ, तो भी बहुत अच्छी लगती है। लेकिन रबड़ी तभी लगाएंगे जब आपको सर्व करना हो, नहीं तो ये सौगी हो जाते हैं। तो हलवाई क्या करते हैं, पहले चाशनी में डुबोते हैं। मैं बिना चाशनी के मैंने बनाया है। बिना चाशनी के भी अगर आप रबड़ी लगा के सर्व करके देते हैं तो जो ghevar की क्रिस्पीनेस है और जो घेवर रबड़ी लगाने से थोड़ा सा सौगी हो जाता है, दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा रहता है। तो बिना चाशनी के भी आप इसे रबड़ी के साथ सर्व कर सकते हैं। रबड़ी की एक लेयर लगाने के बाद आप इस पर इसके ऊपर बादाम या काजू पिस्ता कट करके स्प्रेड कर सकते हैं। और मैंने कुछ यहाँ पे ड्राइड रोज़ पेटल्स भी डाला है अच्छा लगने के लिए। सिल्वर वर्क भी ऊपर से लगा सकते हैं, ये और भी अट्रैक्टिव दिखेंगे बिल्कुल हलवाई स्टाइल में। ट्रेडिशनली इस ghevar recipe को सावन के महीने में खासकर बनाया जाता है। आप इसे रक्षाबंधन पर या फिर दिवाली पर या भाई दूज पर भी इस ghevar recipe को बना सकते हैं।
तो ये थी आज की ghevar recipe. जो वीडियो में बताई वो सारी फॉलो करिएगा। सबसे पहले है घी को गर्म कर लेना है, आइस के साथ उसे रगड़ना है, उसे सॉफ्ट कर लेना है। हमारे rabdi ghewar वाले बैटर में दाने नहीं होने चाहिए, बिल्कुल क्रीमी होना चाहिए। आपका घी मैदे और पानी से अलग ना हो, उसके लिए रूम टेम्परेचर में चाहे किसी भी मौसम में बनाएं, रूम टेम्परेचर में ही पानी और दूध मिलाएंगे। और जो रेशियो बताए हैं मैंने, अगर आप उसकी डबल क्वांटिटी में बना रहे हैं तो सारे रेशियो को आप उस हिसाब से डबल क्वांटिटी में कर देंगे। लम्स नहीं होने चाहिए और पानी नॉर्मल रहना चाहिए। और ये ध्यान देना है, जब आपका बैटर तैयार हो जाएगा उसके बाद उस बैटर को ठंडा कर सकते हैं। ठंडा कर सकते हैं, ठंडा करना ही है, तभी ghevar आपके जालीदार रेशे वाले धागे वाले बनेंगे। तो जब बैटर तैयार हो जाए तब आप उस घोल को किसी पानी वाले बाउल में डाल के रखें, या फिर जो मैंने बोतल दिखाया आपको, किसी बोतल में भर के आप बना रहे हैं तो उसको आप फ्रीजर में रख दें, या बैटर के किसी भी कटोरे को आप फ्रीजर में रख दें, ठंडा होने दें। बैटर आपका जब बन गया है तो बैटर को ठंडा कर लें। घी बहुत तेज़ शुरू में गर्म करना है, फिर जब बैटर डालना शुरू कर दिया है घी में ठंडा बैटर, तो आप टेम्परेचर को थोड़ा लो करेंगे ताकि आपका जो ghevar है वो जल्दी से जलने ना लगे। बिना चाशनी के भी आप इसे बना सकते हैं, चाहे तो आप एक तार की, चाहे तो अगर आप चाशनी के साथ बनाना चाहते हैं तो एक तार की चाशनी ज़रूर बनाएं और चाशनी में डिप करके तुरंत निकाल लें और उसके ऊपर ghevar अप्लाई कर सकते हैं, rabdi अप्लाई कर सकते हैं। बीच में अगर एक ghevar बन रहा है, बैटर रखा हुआ है, तो बाहर ना रखें, उसे फ्रिज में रख दें ताकि वो उसके ताकि उस बैटर में ठंडक बनी रहे। तो ये सारे टिप हैं ghevar बनाने के, इन्हें फॉलो करोगे तो आप भी घर में बना सकते हैं। तो आने वाली दिवाली पे इस ghevar recipe को ज़रूर बनाइए और दिवाली में इस ghevar से सभी का मुंह मीठा करिए। आज की रेसिपी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। ऐसी आगे बहुत सारी रेसिपीज़ पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बेल आइकन बटन दबाइएगा जिससे आगे आने वाली नई वीडियोज़ की, नई रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप मेरी नई रेसिपी को मिस ना कर पाएँ। मिलती हूँ अगली वीडियो में नई रेसिपीज़ के साथ। Till then take care of yourself. Bye bye. Happy Diwali.